Welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग एकदम अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हमें हिस्ट्री में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अंतर्गत स्वाधीनता आंदोलन की प्रारंभिक वर्ष की प्रैक्टिस करना है। सो आइए देखते हैं आज के प्रैक्टिस को। पहला क्वेश्चन आपसे यही है कि 28 दिसंबर 1885 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय के परिसर में कहाँ पर हुई थी? तो आप लोगों को मैंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में अच्छे से बताया हुआ है। वहाँ पर मैंने आपको बताया था, मैंने आपको बताया था कि 1884 में, कब? 1884 में एक सेवानिवृत्त आपके अधिकारी थे जिनका नाम था ए ओ ह्यूम। क्या नाम था? ए ओ ह्यूम नाम था। ए ओ ह्यूम ने अपने प्रयत्नों से एक संस्था जो है इसकी स्थापना की। इस संस्था का नाम था आपका इंडियन नेशनल यूनियन। ध्यान से सुनिएगा, Indian National Union, Indian National Union इसका नाम था, यानी कि I N U. I N U जो नाम था ये बेसिकली एक इंडियन नेशनल यूनिट का नाम था जिसकी स्थापना ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। अब जो ये यूनियन था इसने 1885 में, 1884 में स्थापना की गई। 1885 में पूना में, कहाँ पर? पूना में, 1885 में पूना में विभिन्न प्रतिनिधियों के जो है सम्मेलन के आयोजन का एक निर्णय लिया। लेकिन पूना में ये हुआ कि पूना में हैजा फैल गया। कहाँ पर? पूना में हैजा फैल गया उस वक्त, और हैजा फैलने की वजह से ये है वहाँ पर नहीं हो पाया। कहाँ पर? पूना में ये आपका सम्मेलन नहीं हो पाया। इस वजह से इस उसी वर्ष में यानी कि 1885 में ही ये जो आपका सम्मेलन है ये बम्बई में हुआ। फिर कहाँ पर हुआ? बम्बई में। ध्यान से सुनिएगा, मैंने ये कहा 1884 में एक आपके अधिकारी थे, सेवानिवृत्त अंग्रेज अधिकारी जिनका नाम था ई ओ ह्यूम। इन्होंने इंडियन नेशनल यूनियन का जो है स्थापना की। 1884 में स्थापना की और 1885 में इन्होंने पूना में एक सम्मेलन आयोजन के लिए निर्णय लिया। लेकिन पूना में जो है हैजा फैल गया, जिस वजह से ये जो सम्मेलन है ये बम्बई में हुआ। ठीक, अब इसके बाद का आपको ध्यान से सुनना है। जब ये बम्बई में हुआ तब आपकी जो डेट थी वो थी आपकी 28 दिसंबर। 28 दिसंबर, ये डेट आपको भूलना नहीं है, 28 दिसंबर 1885। 28 दिसंबर 1885 को गोकुलदास तेजपाल संस्कृत स्कूल बम्बई में इंडियन नेशनल यूनियन का पहला अधिवेशन हुआ। किसका? इंडियन नेशनल यूनियन का पहला अधिवेशन हुआ। पहला अधिवेशन। आपको इस स्कूल का नाम भी याद रखना है कि कौन सा था। ठीक, ये विश्वविद्यालय नहीं था, ये एक स्कूल था, याद रखिएगा।
तो इसका जो पहला अधिवेशन हुआ था ये गोकुलदास तेजपाल संस्कृत स्कूल में हुआ था। कहाँ पर? बम्बई में। ऑलरेडी बता चुकी हूँ, बम्बई में। अब इसके बाद का आप ध्यान से सुनिएगा, ये पहला इनका जो है अधिवेशन हो गया, लेकिन इसी पहले अधिवेशन में, ये जो पहला अधिवेशन हुआ, इसी पहले अधिवेशन में एक व्यक्ति थे जिनका नाम क्या था? दादा भाई नौरोजी था। दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी। भारत में कांग्रेस एक पारसी व्यक्ति जो हैं दादा भाई नौरोजी, इनकी सहायता से ही आया था। दादा भाई नौरोजी को grand old man of India कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Grand old man of India, grand old man of India इन्हीं को कहा जाता है, याद रखिएगा आप लोग। और इन्हीं की सहायता से जो आपका कांग्रेस है ये भारत में आया था। और दादा भाई नौरोजी ने ही आईएनयू के जो पहला अधिवेशन हुआ था, इस अधिवेशन में इसका नाम बदल दिया और इसका नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया। तो कई बार आपसे एग्जाम में यही पूछा जाता है कि आपके कांग्रेस का नाम आईएनयू से बदलकर आईएनसी करने का श्रेय किसको जाता है, तो आपके दादा भाई नौरोजी को ही जाता है। इन्होंने फिर इसका नाम क्या कर दिया? भारतीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ठीक, यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, आईएनसी कर दिया, आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस कर दिया। और पहले क्या नाम था? Indian national unit. तो अभी सारी स्टोरी आपको समझ में आ गई। अब आपको आंसर मिल गया होगा कहाँ पर, मुंबई में, या फिर आप बम्बई कहें। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने, सामने है कि एलन ऑक्टेवियन ह्यूम एक सेवानिवृत्त आईसीएस अधिकारी ने किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय संघ का गठन किया? तो अभी आपको बताया गया है कि इन्होंने 1884 में किया था। 1885 में इन्होंने एक सभा जो है बुलाई, एक सम्मेलन करवाने का जो है सोचा, कहाँ पर? पुणे में। लेकिन पुणे में हैजा फैल गया। पुणे में हैजा फैलने की वजह से ये जो सम्मेलन हुआ फिर ये बम्बई में हुआ। कहाँ पर? बम्बई में हुआ। गोकुलदास तेजपाल संस्कृत स्कूल के परिसर में ये फिर आपका सम्मेलन हुआ। और इसी सम्मेलन में 1885 में ये इनका पहला सम्मेलन था। कब? 28 दिसंबर 1885 को ये इनका पहला सम्मेलन था। और इसी सम्मेलन में दादा भाई नौरोजी एक पारसी व्यक्ति थे जिन्हें grand old man of India कहा जाता था, इन्होंने इसका नाम बदलने का जो है सुझाव दिया कि आपके इंडियन नेशनल यूनिट का नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया जाए। तो ये अभी अभी आपको समझाया गया है, मैंने फिर से रिपीट कर दिया कि अगर आपको वहाँ पर नहीं समझ आया हो तो एटलीस्ट आप दोबारा समझ पाएँ। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपके सामने है कि भारत में राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा कब ग्रहण किया गया?
इस तरीके की जितनी भी चीज़ें हैं मैंने आपको पॉलिटी में बहुत अच्छे से डिस्कस की हैं। तो यहाँ आपको याद रखना है यहाँ पर भी कि भारत में राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा जो ग्रहण किया गया था वो आपका ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी 1950 को ग्रहण किया गया था। तो आप थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट कर लीजिएगा अपना। जो भारत का राष्ट्रगान है, जो भारत का राष्ट्रगान है वो क्या है? जन गण मन, जन गण मन। इसके रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता आप सभी को पता है कि इनके रचयिता जो हैं रविंद्रनाथ टैगोर हैं। कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। जनगण मन जो है, ध्यान से सुनिएगा, जनगण मन इसको सर्वप्रथम ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर, आपको ये डेट नहीं भूलनी है, ये भी याद रखना है, ये भी याद रखना है। यहाँ पर मैं आपको बता दे रही हूँ, वैसे मैं बता देती हूँ क्या याद रखना है क्या नहीं, लेकिन यहाँ पर ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर आपको याद रखना है नाइनटीन इलेवन, उन्नीस सौ ग्यारह को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में इसे पहली बार गाया गया था। किसमें? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में। कहाँ पर? कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार गाया गया था। अधिवेशन में पहली बार गाया गया, बार गाया गया। और अध्यक्षता किसने की थी इस अधिवेशन की? तो ये भी आपसे पूछ लिया जाता है कि जिस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया उस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो 1911 में ये जो कलकत्ता अधिवेशन था इसकी अध्यक्षता आपकी जो की गई थी वो आपके बी एन धर के द्वारा की गई थी। मैंने सारी चीज़ें पढ़ाई हुई हैं, अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे वीडियोस देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पर सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं ऑलरेडी, अच्छे से वहाँ पर नोट्स भी बनवाए गए हैं, आप नोट्स भी बना सकते हो। तो बी एन धर जो हैं इन्होंने अध्यक्षता की थी। अब आपसे ये पूछा जाता है कि ये जो आपका राष्ट्रगान है इसको गाने में कितना समय लगता है? तो 52 सेकंड लगता है। कितना? 52 सेकंड लगता है। कई लोगों को ये नहीं पता रहता, उनको लगता है कि अरे गाते रहो, नहीं, इसको 52 सेकंड में ही गाना पड़ता है, ठीक। और भारत में राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी, कब? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी 1950 जो है 50 को ग्रहण किया गया था। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी 1950 को ग्रहण किया गया था। महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए, याद रखिएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं वो ऐसे क्वेश्चन हैं जो यूपी ट्रिपल एस सी के किसी ना किसी एग्जाम में कभी ना कभी पूछे गए हैं, तो याद रखिएगा। भारत का राष्ट्रगान सर्वप्रथम कब गाया गया? तो आपको अभी अभी मैंने बताया ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर 1911 में। और ये जो आपका गाया गया था किस अधिवेशन में गाया गया था? तो ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था, जिसकी अध्यक्षता बी एन धर ने की थी। किसने? बी एन धर ने की थी, बी एन धर ने की थी।
महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपके सामने है कि लखनऊ समझौता महत्वपूर्ण था क्योंकि इसके बाद कांग्रेस ने किया। कांग्रेस ने क्या किया था? लखनऊ अधिवेशन जो आपका लखनऊ जो समझौता हुआ था, सॉरी, इसमें क्या हुआ था? देखिए, पहले तो ये पता होना चाहिए कि लखनऊ समझौता कब हुआ, तो ये 1916 में हुआ था। ये आपके लिए महत्वपूर्ण है कि कब हुआ। लखनऊ समझौता जो है आपका 1916 में हुआ था। ये महत्वपूर्ण इसलिए था क्योंकि इसके बाद कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन किया था। किसने? मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन किया था कांग्रेस ने। कांग्रेस ने कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन किया था। मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन किया था, धन किया था। समझ आ रहा है आप लोगों को? गठबंधन लिखा है, मैं फिर से लिख देती हूँ, भाई आप लोग कहते हो कि समझ नहीं आ रहा। ये सारी चीज़ें आपने नोट की हुई हैं, बस मैं यहाँ पर आपको रिवीजन करवा रही हूँ। गठबंधन किया, ये जो गठबंधन किया गया था, इस अधिवेशन की जो अध्यक्षता की गई थी, इस अधिवेशन की अध्यक्षता कब की गई थी ये आपको याद रखना है और किसने की थी। तो इस अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार के द्वारा की गई थी। आपसे पूछा जाता है ये कि लखनऊ समझौता जो हुआ था, ये अधिवेशन में बात की गई थी, तो अध्यक्षता किसने की थी? अंबिका चरण मजूमदार ने। किसने? अंबिका चरण मजूमदार, मजूमदार, याद रखिएगा आप लोग। और आपका जो 1916 में लखनऊ में अधिवेशन हुआ था, इस अधिवेशन में क्या हुआ था? नरम दल और गरम दल एक साथ आए, जिसके लिए तिलक एवं एनी बेसेंट ने अथक प्रयास किए थे। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है कि ये जो अधिवेशन हुआ था, इसी अधिवेशन में आपके, जिसमें आपकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की थी, इसी अधिवेशन में आपके जो नरम दल और गरम दल हैं, नरम दल और गरम दल और गरम दल साथ आए, क्योंकि आप सभी को पता है 1907 में सूरत में, कहाँ पर? सूरत में, सूरत में ताप्ती नदी के किनारे है आपका सूरत। सूरत में रास बिहारी घोष की अध्यक्षता में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, जिसमें नरम दल और गरम दल जो हैं ये आपके विभाजित हो गए थे। किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो यहाँ पर भी आपको याद रखना है कि अध्यक्षता किसने की थी? रास बिहारी बोस ने की थी। किसने? रास बिहारी बिहारी घोष ने की थी। ठीक, रास बिहारी घोष, बोस मत कर लीजिएगा, मेरे से धोखे से निकल गया। तो यहाँ पर आपको रास बिहारी घोष याद रखना है कि 1907 में सूरत अधिवेशन, जो सूरत है आपका, ये ताप्ती नदी के किनारे है, तो इस अधिवेशन में आपका जो है नरम दल और गरम दल जो है आपके विभाजित हो गए थे। लेकिन फिर ये नरम दल गरम दल आपके जो हैं एक दूसरे में जो है सामने आए। कब आए? तो ये आपके लखनऊ अधिवेशन हुआ अंबिका चरण मजूमदार की अध्यक्षता में। इस अधिवेशन में नरम दल और गरम दल जो है इनका विलय हो गया। इधर विभाजन हुआ 1907 में और यहाँ पर इनका विलय हो गया। ठीक, अब आपसे एक क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि ये जो नरम दल और गरम दल का विभाजन और विलय, ये दोनों आपके किसकी मध्यस्थता में हुआ था? तो विभाजन और विलय दोनों ही, विभाजन और विलय, किसका? नरम दल और गरम दल का विभाजन और विलय दोनों ही आपके दादा, जो आपके बाल गंगाधर तिलक हैं, कौन? बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देती हूँ, बाल गंगाधर तिलक, इनकी मध्यस्थता में हुआ था। मैं फिर से लिख देती हूँ और फिर से समझा देती हूँ। मैंने ये कहा है कि नरम दल और गरम दल जो थे इनका विलय और विभाजन, विलय और विभाजन दोनों ही आपका किसकी मध्यस्थता में हुआ था? तो मध्यस्थता आपको रखना, याद रखना है कि ये जो है आपके, अ, तिलक जी की मध्यस्थता में हुआ था। किसकी? तिलक जी की, तिलक, ठीक है, तिलक जी की मध्यस्थता में हुआ था। समझ आ गया आप लोगों को? यहाँ पर आपको आंसर मिल गया होगा कि क्यों आपका यह महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के साथ गठबंधन किया था। तो आपका कौन सा आंसर सही होगा? आपका फर्स्ट ऑप्शन सही होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आप सभी के सामने है। क्वेश्चन है आपसे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम के बीच एक समझौता हुआ था। मुस्लिम लीग कर लीजिएगा यहाँ पर, तो आपको यहाँ पर बताना था कौन सा समझौता हुआ था। अभी अभी आपको बताया गया है, लखनऊ समझौता हुआ था। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे आपसे क्वेश्चन ये है कि महात्मा गांधी द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कितने अधिवेशन का सभापतित्व किया गया? तो आप लोगों को याद होगा मैंने बहुत अच्छे से चार्ट बनवाया था, उसमें आपको बताया था कि 1924 में एक अधिवेशन हुआ था बेलगांव में। कहाँ पर? बेलगांव में हुआ था। इस बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता जो है किसके द्वारा की गई थी? गांधी जी के द्वारा की गई थी, गांधी जी के द्वारा। और ये एकमात्र अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की थी, एकमात्र अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने यही की थी, बेलगांव अधिवेशन, एकमात्र अधिवेशन, अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी इनके द्वारा। किसमें? बेलगांव में। तो आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, मूव करते हैं आगे। आगे आपसे क्वेश्चन ये है, वन मिनट आप लोग दीजिएगा, कि महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित सत्रों में से किसकी अध्यक्षता की थी? तो अभी अभी आपको बताया गया है बेलगांव 1924। ठीक है, क्वेश्चन आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि सुभाष चंद्र बोस ने किस वर्ष डैश में कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बने? तो आपको मैंने बताया हुआ था, याद करिए थोड़ा सा, मैंने चार्ट बनवाया था, उसमें बताया था कि 1938 में आपका एक अधिवेशन हुआ था हरिपुरा में। कहाँ पर? हरिपुरा में। इस अधिवेशन की अध्यक्षता आपके सुभाष चंद्र बोस ने की थी। किसने? सुभाष चंद्र बोस ने की थी। ठीक, इसके बाद 1939 में एक आपका अधिवेशन हुआ था त्रिपुरी में। कहाँ पर? त्रिपुरी में। त्रिपुरी कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश के जबलपुर में है, मध्य प्रदेश के जबलपुर में है।
याद रखिएगा, आपसे पूछा जाता है। हरिपुरा आपका गुजरात में है। कहाँ पर है? गुजरात। बेलगाम कहाँ पर था? कर्नाटक में था। तो 1939 में आपका जो है त्रिपुरी संकट हुआ। आप लोगों ने समझा था, मैंने आपको समझाया हुआ था। इसमें आपके जो है सुभाष चंद्र बोस और एक और व्यक्ति हैं जिनको आपको याद रखना है, बोस जी और साथ ही साथ आपके राजेंद्र प्रसाद। इन दो व्यक्तियों को आपको याद रखवाया था मैंने 1939 वाले अधिवेशन में, राजेंद्र प्रसाद। क्यों याद रखवाया था? क्योंकि इस अधिवेशन में जो है एक प्रॉब्लम हो गई थी, जिस वजह से सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस पद से इस्तीफा दे दिया था। किससे? कांग्रेस पद से इस्तीफा दे दिया था इसी अधिवेशन में, त्रिपुरी संकट जिसको कहा जाता है। इन्होंने कांग्रेस पद से इस्तीफा दे दिया था, था। कांग्रेस पद से इस्तीफा दे दिया दे दिया। जब इन्होंने इस्तीफा दे दिया तो राजेंद्र प्रसाद जी को फिर अध्यक्ष बनाया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उस समय। याद रखना है, पूछा जाता है कि जब इन्होंने पद से इस्तीफा दे दिया तो कौन आपका जो है अध्यक्ष बना। ठीक, तो यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है? तो आपको पहला ही ऑप्शन दिख रहा होगा 1938। पहले तो आप यही लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले तो यही इसी के अध्यक्ष बने थे वो, है ना। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आप सभी के सामने है। सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। कब दिया था? त्रिपुरी अधिवेशन में दिया था 1939 में, त्रिपुरी अधिवेशन में। तो इस पद का प्रस्ताव किसे दिया गया था? प्रसाद जी को दिया गया था। किसको? प्रसाद जी को दिया गया था, राजेंद्र प्रसाद जी को दिया गया था। हुआ ये था 1939 में, एक बार आप सुन लीजिए, 1939 में सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव में पट्टाभी सीतारमैया को हराकर अध्यक्ष बने थे। बोस जो हैं किसको हराकर बने थे? पट्टाभी सीतारमैया को, पट्टाभी सीतारमैया को, इनको हराकर बने थे। जब बोस की जीत हुई तो इस पर गांधी जी ने एक बात कह दी थी कि सीतारमैया की हार, जो पट्टाभी सीतारमैया हैं, इनकी हार मेरी हार है, इनकी हार मेरी हार है। तो इस टाइम बोस जी को लगा कि ये ठीक नहीं है, और बोस जी सम्मान करते थे गांधी जी का, तो इन्होंने सोचा कि मनमुटाव से अच्छा है कि मैं इस पद से इस्तीफ़ा दे दूं। तो गांधी जी से मनमुटाव होने के कारण ही सुभाष चंद्र बोस जी ने इस्तीफ़ा दे दिया था और फिर इस पद का प्रस्ताव आपके प्रसाद जी को दे दिया गया था। अब समझ गए आप लोग, अभी स्टोरी समझ आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, जो कि आपसे है, वन मिनट आप लोग दीजिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की सर्वप्रथम किस मुस्लिम ने अध्यक्षता की थी? तो याद करिए थोड़ा सा आप लोग, मैंने आपको बताया था 1887 में आपका एक अधिवेशन हुआ, कहाँ पर? मद्रास में हुआ। इस मद्रास अधिवेशन में बदरुद्दीन तैयब जी ने जो है अध्यक्षता की। किसने? बदरुद्दीन तैयब जी ने। ये जो हैं इस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। क्या थे? प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे, प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे, याद रखिएगा। तो आपका कौन सा आंसर सही होगा? फोर्थ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बदरुद्दीन तैयब जी।
अगर आपसे पूछा जाए कि प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष कौन था, तो मैंने आपको बताया था इसके जस्ट बाद 1888 में आपका इलाहाबाद में, कहाँ पर? इलाहाबाद में एक अधिवेशन हुआ था। अध्यक्षता जो की थी, अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूले थे। कौन? जॉर्ज यूले। जॉर्ज यूले जो अध्यक्ष थे, ये प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष थे। क्या थे? प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष थे। ये बताया गया है प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष थे। ठीक, वहीं पहले अधिवेशन की बात करें तो 1885 में पहला अधिवेशन हुआ था बम्बई में। कब हुआ था? बम्बई में हुआ था। और कहाँ पर? तो ये बम्बई में हुआ था, 1885 में हुआ था। व्योमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में। किसकी अध्यक्षता में? व्योमेश चंद्र, चंद्र बनर्जी, बनर्जी। ये पहला अधि-, अधिवेशन था इनका, तो ये भी आपको याद रखना है। कई बार आपसे ये पूछ लिया जाता है कि प्रथम महिला अध्यक्ष जो है कौन थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, तो 1917 में एक अधिवेशन हुआ था कलकत्ता में। एक बार आपको मैं रिवीजन करवा देती हूँ। 1917 में कलकत्ता में एक अधिवेशन हुआ था, तो इसकी अध्यक्षता एनी बेसेंट ने की थी। किसने? एनी बेसेंट ने की थी। और एनी बेसेंट ने जो अध्यक्षता की थी ये प्रथम महिला थी, प्रथम महिला अध्यक्ष थी, प्रथम महिला अध्यक्ष थी। लेकिन अगर आपसे ये पूछा जाए कि आपका जो है प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी, तब आपका आंसर बदल जाएगा, क्योंकि आपकी जो है एनी बेसेंट भारतीय नहीं थी। 1925 में एक अधिवेशन हुआ आपका कानपुर में। कहाँ पर? कानपुर में। इसकी अध्यक्षता नायडू जी ने की। किसने? सरोजिनी नायडू जी ने की है, सरोजिनी नायडू जी ने की। और ये जो है आपकी प्रथम भारतीय महिला थी, इसकी अध्यक्ष, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली प्रथम भारतीय महिला, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष। और वैसे नंबर में कौन सी होंगी? सेकंड नंबर की होंगी, है ना। तीसरी महिला कौन थी? तो तीसरी महिला जो थी 1933 में, देखिए पहली महिला एनी बेसेंट, दूसरी महिला नायडू जी, लेकिन भारत की तो ये पहली थी, ठीक है। 1933 में कलकत्ता में एक अधिवेशन हुआ। कहाँ पर? कलकत्ता में एक अधिवेशन हुआ, नलिनी सेन गुप्ता की अध्यक्षता में। किसकी? नलिनी सेन गुप्ता की अध्यक्षता में। और ये जो है थर्ड वुमेन बनी थी आपकी अध्यक्ष पद पर। आपसे कई बार एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है बेटा कि सर्वाधिक बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की, तो सर्वाधिक बार में आपको दो व्यक्तियों को याद रखना है, ठीक है। सर्वाधिक बार में कई जगह आपको मिलेगा जवाहरलाल नेहरू, जवाहर लाल नेहरू, लाल नेहरू, और कई जगह आपको मिलेगा कौन? दादा भाई नौरोजी। कौन मिलेंगे? दादा भाई नौरोजी। तो मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपका ऑप्शन में कोई एक व्यक्ति मिलते हैं, मान के चलिए नेहरू जी मिलते हैं तो इन्हीं को टिक कर देना, अगर सिर्फ दादा भाई नौरोजी मिलते हैं तो इनको टिक कर देना। लेकिन अगर ये दोनों ही आपके क्वेश्चन जो है उसके ऑप्शन में है तो प्रायोरिटी आपको जो देनी है वो प्रायोरिटी आपको फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है किसको? नेहरू जी को देनी है, आपको इनको प्रायोरिटी देनी है। सेकंड प्रायोरिटी आपको नौरोजी जी को देनी है, ठीक है।
कई बार आपसे ये पूछा जाता है कि सबसे कम उम्र के अध्यक्ष कौन थे, तो आज़ाद जी थे। सबसे कम उम्र के अध्यक्ष कौन थे, तो आज़ाद जी थे। ये आपके लिए महत्वपूर्ण है, पूछा जाता है आपसे आज़ाद जी सबसे कम उम्र के अध्यक्ष। ठीक, तो ये रहा आज का प्रैक्टिस। आशा करती हूँ कि आपको समझ में आया होगा और आपने एंजॉय करके पढ़ा होगा। साथ ही साथ ये प्रैक्टिस आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। सो आपकी तरफ से एक लाइक एक शेयर बनता है। Thank you so much.